नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the news launcher. 2024 के लिए मोदी का आखिरी प्लान सामने आ गया है। इसे आखिरी प्लान क्यों कह रहे हैं? आज इस वीडियो में ये प्लान और इस प्लान को आखिरी प्लान कहने का जो एनालिसिस विश्लेषण है, ये आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे। दरअसल जातीय सर्वे बिहार में होने के बाद से ही bjp ने आधी शक्ति अपनी खो दी थी। जैसे बाली के सामने आने वाले की आधी शक्ति क्षीण हो जाती थी, वैसे ही nitish kumar के जातीय सर्वे के सामने bjp की आधी शक्ति क्षीण हो गई। रही कहीं रही सही कसर जो थी वो भी बिहार से ही नौकरियों का जो सिलसिला शुरू हुआ और एक साथ लाखों नियुक्ति पत्र बांटे जाने लगे, bjp टूट सी गई। प्लान जातीय जनगणना के बाद ही, जातीय सर्वे के बाद ही बनना शुरू हो गया था। बैठकों का दौर, आप चर्चा सुन रहे होंगे कि दिल्ली में एक बड़ी बैठक जेपी नड्डा, amit shah, बीएल संतोष और यूपी की टीम, यूपी के महाराज जी यानी योगी आदित्यनाथ, दोनों डिप्टी सीएम, प्रदेश अध्यक्ष, सब मिलकर बैठ रहे हैं। दिल्ली की इस बैठक में अंदर खाने जो खबरें निकाल करके आप तक पहुंचाने वाले लोग हैं, सभी इस प्रयास में हैं कि आपको भीतर की खबर बताएं। और उसमें तमाम चर्चाएं आई कि क्या पिछड़ा कार्ड खेलने के लिए जब शिवराज सिंह चौहान भी सत्ता से बाहर चले जाएंगे, अगर 3 दिसंबर के बाद ऐसा होता है, तो bjp के पास कोई पिछड़ा चेहरा नहीं रह जाएगा बतौर मुख्यमंत्री। तो क्या योगी आदित्यनाथ को तैयार करके उनकी जगह पर उत्तर प्रदेश में कोई पिछड़ा मुख्यमंत्री बनाया जाएगा? लेकिन इन सबसे अलग जिस दिशा में अब तक विचार नहीं हुआ, वहां पर सोचते हैं तो हमें यह लगता है कि ये नहीं, योगी को हटाने का कोई प्लान नहीं, योगी की धार को, चमक को, उस हिंदुत्व की विचारधारा को, उस एजेंडे को और ज्यादा चमकीला बना करके देश में लाने की जरूरत है। विश्व हिंदू परिषद के महासचिव हैं सुरेंद्र जैन, उन्होंने कहा कि जब जब राम आते हैं इस देश में जातियां खत्म हो जाती हैं, हिंदू एक हो जाते हैं। लेकिन राम कब कब आते हैं? जब जब चुनाव आता है। अब चुनाव आ चुका है 2024 का, और पिछले 10 सालों में bjp सबसे कमजोर नजर आ रही है। 5 राज्य के चुनाव, वहां पर मीडिया भी जाने से परहेज कर रही है, गोदी मीडिया खासकर, क्योंकि वहां की रिपोर्ट दिखाएगी तो देश भर में संदेश जाएगा कि मोदी मैजिक खत्म हो चुका है। ऐसे में आखिरी जो कार्ड था, हिंदुत्व का कार्ड, उस हिंदुत्व के कार्ड पर पूरी तरह से जोर अब फोकस है। और क्या कर रही है भाजपा, भाजपा के पीछे जो संगठन है, RSS और उसके मातृ संगठन, उसके अनुषांगिक संगठन, वो क्या कर रहे हैं? दरअसल संघ ने और विश्व हिंदू परिषद ने एक बड़ा प्लान तैयार किया है। ये प्लान है 5 नवंबर यानी 2 दिन बाद रामलला के सामने अक्षत पूजा जाएगा, 100 कुंटल चावल रखा जाएगा, पीले रंग में रंगा जाएगा, पीतल के कलश में रखा जाएगा और इस अक्षत का पूजन होगा 5 नवंबर को। फिर 1 जनवरी से 15 जनवरी तक विश्व हिंदू परिषद की मदद से 5 लाख गांवों तक ये अक्षत पहुंचाया जाएगा। 5 लाख गांव। इसके लिए विश्व हिंदू परिषद के 50 सेंटर जो अलग-अलग देश में हैं, वहां से 2 से लेकर के 4 कार्यकर्ताओं को बुलाया जा रहा है ayodhya. उनको अक्षत दिया जाएगा। साथ में 2 करोड़ कार्ड छपवाए जा रहे हैं, परिचय पत्र, वो अलग-अलग भाषाओं में है भारत की, वो कार्ड सौंपे जाएंगे और 5 लाख घरों तक इन्हें पहुंच, 5 लाख गांवों तक इन्हें पहुंचाने की जिम्मेदारी विहिप के कार्यकर्ताओं की होगी। ये अक्षत 5 लाख गांव के जरिए 64 करोड़ लोगों तक पहुंचाने का लक्ष्य है। साथ ही उनको बताया जाएगा कि जिस दिन से अक्षत मिल जाए अपने अपने घर के बाहर दिया जलाइए, शाम में अनुष्ठान कीजिए। और जब 22 जनवरी की वो तारीख आएगी जब ayodhya में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी, तो 5 लाख मंदिर, उन मंदिरों में लोग देखेंगे रामलला की प्राण प्रतिष्ठा, और जिनके जिनके घर अक्षत जाएगा ये सब उन मंदिरों पर इकट्ठा होंगे। यानी 5 नवंबर से 22 जनवरी, ये 2 महीने का असल अमृत काल होगा 2024 के लिए। वहां पर इकट्ठा होंगे और उसमें मंदिर कौन से, जो 5 लाख मंदिर हैं, उन मंदिरों में लक्ष्य कबीर के मंदिर, रैदास यानी संत रविदास के मंदिर, वाल्मीकि के मंदिर, नाथ संप्रदाय के मंदिर और अन्य संप्रदायों के मंदिर। लेकिन महत्वपूर्ण 3, कबीर के मंदिर, रैदास के मंदिर और वाल्मीकि के मंदिर, जहां पर इस देश के जिन्हें सदियों से अछूत बनाकर रखा गया वो इकट्ठा होते हैं, जहां उनकी श्रद्धा है, जहां उनकी आस्था है, उनको ये मौका है हिंदू बनाने का, हिंदुत्व की तलवार पर धार चढ़ाने का मौका है। अब 22 जनवरी तक कोशिश ये होगी कि इस देश के सभी पिछड़े, दलित, अछूत जिन्हें बना के रखा हमने, आपने, इस समाज ने, उनको हिंदू बना दें। 24 का चुनाव खत्म हो जाएगा, फिर ये विहिप, विश्व हिंदू परिषद, ये संघ, ये भाजपा फिर जातियों के विभाजन में देखिए कैसे पड़ती है। उसका नमूना मैं उदाहरण बताता हूं। 90 के दौर में विश्व हिंदू परिषद ही कहती है ये बात कि 90 के दौर में वीपी सिंह ने मंडल कमीशन की सिफारिशें लागू करके जातियों में बांट दिया था, विद्वेष फैला दिया था। यानी जो आरक्षण है ये समाज में विद्वेष, ये विश्व हिंदू परिषद का स्टेटमेंट, सुरेंद्र जैन का स्टेटमेंट बता रहा हूं, इस देश के पिछड़े और दलित गौर से सुन लें कि मंडल कमीशन की रिपोर्ट लागू हुई, जिस रिपोर्ट को पिछड़े और दलित इस देश के मानते हैं कि उनके उद्धार का रास्ता खुला, विश्व हिंदू परिषद कहती है कि वो समाज में विद्वेष का रास्ता वहां से खुला। और विश्व हिंदू परिषद का कहना है कि उस विद्वेष को पाटने के लिए उसके बाद विश्व हिंदू परिषद ने एक चरण पादुका अभियान शुरू किया था, चरण पादुका अभियान, और उस चरण पादुका अभियान से फिर से हिंदुओं को एक करने में कामयाबी मिली थी। ऐसे एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। ये भाजपा के एक्सपेरिमेंट आप 10 साल से देख रहे होंगे, लेकिन भाजपा की मातृ संस्था ऐसे इंजीनियरिंग की प्रयोगशाला शुरू से रही है। उसी प्रयोगशाला से पिछले कुछ वक्त से जब से ram mandir आंदोलन आया और ये पता था, संघ को पता था कि भाजपा क्या कर रही है, आखिर भाजपा वहीं से विचार लेती है, वैचारिक गंगोत्री भाजपा के लिए संघ ही है। तो संघ को पता था कि चुनाव में गिनाने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं है, तो समर्पण निधि, ayodhya में ram mandir के लिए समर्पण निधि अभियान विहिप ने पहले से चला रखा था और गांव-गांव जाकर के चंदा इकट्ठा कर रहे थे, चंदा इकट्ठा भी किया। लेकिन आज की तारीख में फिर एक ही रास्ता मिला कि इस देश में घर घर जाकर के फिर राम के नाम पे राममय कर दे। अब सवाल यह है कि राम के नाम पर एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी क्या सत्ता में आएगी? क्या 1990 के बाद चरण पादुका अभियान चलाने के बाद इस देश से सामाजिक भेदभाव, पिछड़े दलित, राजपूत, ब्राह्मण, सवर्ण और आदिवासी सब एक हो गए थे? क्या चुनाव के वक्त ही जातियां टूटती हैं और हिंदू बनते हैं और चुनाव खत्म होते ही फिर जातियां बन जाती हैं, जातीय भेदभाव पैदा हो जाते हैं? और उससे बड़ी बात, 5 लाख घरों में, गांव में एक साथ अक्षत पहुंचाने की व्यवस्था, 5 लाख मंदिरों में एक साथ रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के समय उसका हिस्सा बनने की प्लानिंग, और उसको एग्जीक्यूट करना, ये संभव है सरकार के लिए, लेकिन रोजगार देना संभव नहीं है सरकार के लिए। बिहार में nitish kumar ने एक दिन में 1,20,000 नियुक्ति पत्र दे करके ये दिखा दिया है कि चाहिए क्या। 5 लाख मंदिरों में एक साथ पूजा करवाने के बजाय 5 लाख मंदिरों में 50-50 लोगों को इकट्ठा करके, 5 लाख मंदिरों में 50-50 लोगों को इकट्ठा करके और भगवान राम के ही चरणों में रख करके, रामलला के चरणों में रख करके नियुक्ति पत्र दे देते मोदी जी, तो शायद सब एक हो जाते, भारत एक हो जाता, सिर्फ हिंदू नहीं भारत एक हो जाता और समृद्ध भारत की नींव पड़ जाती। लेकिन एजेंडा है सिर्फ चुनाव, 2024 का चुनाव। खैर ये पूरी प्लानिंग आज जो हमारे सामने आई वो हमने आपको बताई। हमें इजाजत दीजिए फिलहाल इस वीडियो में। नमस्कार।